नमस्कार मित्रों, इस वक्त मौसम को लेकर बड़ी खबर आ रही है। अभी भी मौसम विभाग ने कई जिलों के लिए बड़ी खबर जारी कर दी है।
बंगाल
बंगाल की खाड़ी में अगले दो दिन के बाद बनेगा लो प्रेशर सिस्टम, क्योंकि पहले साइक्लोन की आशंका जताई जा रही थी कि साइक्लोन तूफान बनेगा बंगाल की खाड़ी में और उसका नाम तेज होगा, लेकिन आईएमडी ने कहा है साइक्लोन की आशंका अब नहीं है। पंद्रह राज्यों में बारिश का भी अनुमान लगाया। देश भर में पच्चीस सितंबर से मानसून लौटने की शुरुआत हो चुकी है। मानसून जाते जाते कई राज्यों में फिर से अच्छी बरसात दे रहा है। हालाँकि आज भी राजस्थान के कई जिलों में अच्छी बरसात की संभावना है। उधर आईएमडी ने बताया बंगाल की खाड़ी में अगले दो दिन के बाद लो प्रेशर बनना शुरू हो जाएगा, तो धीरे धीरे वेस्ट और नॉर्थ वेस्ट की ओर आगे बढ़ेगा। हालाँकि मौसम विभाग ने फिलहाल किसी भी तरह के साइक्लोन से इनकार किया है। और तमिलनाडु में भारी बारिश का अलर्ट, जिसके चलते यहाँ पर कई जिलों के लिए स्कूल वगैरह बंद कर दी गई है। खैर, हम बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में। आगामी दिनों के दौरान राजस्थान का मौसम कैसा रहेगा, जो बंगाल की खाड़ी में सिस्टम बना है उसका असर राजस्थान में कैसा देखने को मिलेगा। समय पर आया मानसून आठ दिन की देरी से लौट रहा है। राज्य के पश्चिमी जिलों की बात करें, बाड़मेर, जैसलमेर में इसकी विदाई भी शुरू हो चुकी है। हालाँकि इस बार एल नीनो की पॉजिटिव कंडीशन को देखते हुए भविष्यवाणी जताई कि मानसून की बारिश इस बार सामान्य से कम होगी, लेकिन मौसम विशेषज्ञों का अनुमान है कि राजस्थान में अगले कुछ दिन तक हल्की मध्यम बरसात की गतिविधियां जारी रह सकती है।
मौसम
फिर सितंबर के आखिरी सप्ताह तक प्रदेश में मानसून पूरी तरह से विदाई ले सकता है। गंगानगर, हनुमानगढ़ के कई इलाकों में तूफानी बारिश हुई, जहां पर जबरदस्त किसानों को नुकसान हुआ। दोपहर के बाद तेज हवाओं के साथ गरज व चमक के साथ बरसात के कारण कुछ एरियो में यानी ओले भी गिरे। मौसम विशेषज्ञों का कहना है उत्तर भारत में एक्टिव वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण राजस्थान के उत्तरी हिस्सों में दो दिन तक तेज हवाओं के साथ बारिश हो रही थी, जिससे किसानों को फसलों को काफ़ी नुकसान हुआ। लेकिन मानसून की बात करें तो जैसलमेर, बाड़मेर के अलावा बीकानेर के कुछ हिस्सों से मानसून की विदाई की शुरुआत हो चुकी है। वर्तमान में मानसून की विड्रॉल लाइन है नोखा, जोधपुर, बाड़मेर से होकर गुजर रही। बीकानेर, गंगानगर पाकिस्तान की सीमा पर अब एंटी साइक्लोन बन गया। मौसम विशेष का अनुमान है कि विपरीत चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र घड़ी की दिशा में घूमने की स्थिति बनने के साथ ही अब राज्य में मानसून तेजी से वापस होने लगेगा और अगले तीन चार दिन तक किसी भी जिले में कोई अलर्ट जारी नहीं है। जहां पर भी बारिश होती है अचानक मौसम बदलेगा, जो कि अचानक मौसम स्थानीय पैटर्न के कारण बदलता है। और अगले तीन दिन तक प्रदेश में कहीं भी तेज बारिश होने का अलर्ट जारी नहीं किया। हालाँकि संभावना यह है कि लोकल लेवल पर मॉइस्चर वाली नमी होने के कारण लोकल लेवल पर बादल बनने से हल्की बारिश हो सकती है। यह बारिश कोटा, उदयपुर, अजमेर, जयपुर संभाग के जिलों में देखा जा सकता है। बाकी बीकानेर और जोधपुर संभाग का मौसम लगभग सामान्य व शुष्क बना रहेगा, लेकिन बादल जरूर छा सकते हैं। बारिश की संभावना काफ़ी कम है। जहां पर भी मौसम बदलेगा यानी अचानक मौसम बदलाव के साथ कहीं कहीं भारी बारिश तो कहीं खंड वर्षा, कहीं तो बूंदाबांदी रहकर हो सकती है। आगे की जानकारी समय के साथ देंगे। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है।